हेलो ट्रेंट्स मैं हो कुछल बर्नवाल और आज पुना उपासे तुम्हें हूं 12th क्लास के NCIT Math के differentiation लेकर आज मैं पढ़ने वाले हैं implicit function और explicit function आप देख सकते हैं explicit function और implicit function का derivative तो सबसे पर हम लोग यह जानेंगे कि explicit function और implicit function होता क्या है तो आप देखिए यहां से हम लोग ऐसे लिखते हैं कि x plus y equal to 6 फर्स example second example देखते हैं x x square plus y square equal to x plus y equal to sin x plus y third example fourth example देखिए x x square plus y square equal to equal to 10 xy ध्यान्दी जेस्टेट्स क्या आप यहां से y valid term को अलग और x एक तरफ और x valid term को एक तरफ कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं कैसे आप देख लिजिए y equal to यह plus में ज़िए तो minus x plus 6 देखिए तो यह एक ऐसा function है जिसके x valid term को और y valid term को आप अलग अलग कर सकते हैं तो इसको अमने बोलते हैं क्या explicit function क्या बोलते हैं यहां से देखिए कि आप यहां से भी अलग कर सकते हैं तो यहां से सकते हैं अगर आप यह सुचते हैं कि x को हम इधर भेज देते हैं यानि कैसे y equal to sin x plus y minus x तो y वह तर्म अलग नहीं हुआ क्यों देख लिजिए x plus y है ठीक है आप सोचते हैं कि यहां से हम लोग sin को इधर भेज देंगे यानि कैसे इसके साथ sin inverse में तो इधर क्या बचे इधर हो जाएगा sin inverse x plus y equal to x plus y तो ध्यान देंगे स्ट्रेंट्स आप अभी भी क्या देखे कि x plus y एक साथ रहा यानि कि यहां पर हम लोग x और y को अलग लग नहीं कर सकते और जब x और y को अलग लग नहीं कर सकते तो क्या बोलेंगे इसको हम लोग इसको बोलते हैं implicit function क्या बोलते हैं students implicit function इसको बोलेंगे implicit function ठीक है यहां से देखिए कि आप यहां से अलग कर सकते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पर 10 के साथ क्या है x plus y अगर आप 10 को इधर लाएंगे तो 10 inverse क्या हो जाएगा x square plus y square तो कैसे 10 inverse x x square plus y square equal to xy तो फिर देखना है कि यहां से x और y अलग-अलग नहीं हुआ तो जब अलग-अलग नहीं लिख पाएंगे तो क्या बोलेंगे इसको हम लोग implicit function एगर फिर रिपीट कर देते हैं explicit function कि इसको बोलते हैं तो अगर function में x वाले term को अलग और y वाले term को अलग कर सकते हैं यानिकि y वाले term को एक तरफ x वाले term को एक तरफ तो क्या बोलेंगे हम लोग explicit function आप इसमें देख रहे हैं कि x वाले term को और y वाले term को अलग-अलग नहीं कर सकते हैं यानिकि x वाले term को एक तरफ y वाले term को एक तरफ नहीं कर सकत तो इसको क्या बोलेगे हम लोग implicit function ठीक है अब देखते हैं हम लोग explicit function और implicit function पर best questions का derivative कैसे find करते हैं अब लोग देखते हैं students explicit function और implicit function पर best कुछ questions को पहला question है y dy by dx if x minus y equal to pi देखते हैं जो sociable क्या लिखेंगे given और जो दिया है उसको लिखी है given x minus y equal to pi क्या यहां से हम लोग y और x को अलालग कर सकते हैं तो बिलकुल minus में है इधर है का तो plus में यानिकि x अच्छा यह इधर क्या है प्रस में इधर हैगा तो minus में minus pi equal to y अब चाहे तो इसको ऐसे भी दिख सकते हैं y equal to x minus pi अब क्या लिखेंगे differentiate with respect to x dy by dx equal to इधर क्या हो जाएगा आपको पहले ही बताया है कि अगर minus में है तो दोनों का हम लोग अलग differentiation कर सकते हैं तो क्या हैगा dx by dx minus d pi by dx और इसका value की तरह one होता है आप जानते हैं क्योंकि आपको पिसल लेक्टरस में बताया गया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप पहले बाले लेक्टरस को देख चुके होंगे क्योंसेट का डिफ्रेंसेशन कितना जीरो तो इस तरीके सिसका डिफ्रेंसेशन कितना आया वन और दिस इज और एंसर ठीके सुट्टरस शेकर यहां में देखते हैं सबसेपर लिखिए सलुचन और गीवन जो दिया है उसको लिख देंगे हम लोग क्या आएगा वाई पलस साइन वाई एकवाल टू ल्याटो कोज меньше डिफ्रेंसियेट डिफ्रेंसियेट विद रेस्पेक्ट टुक्श और explain के अल गैवला कशला डिफ्रेंसियेशन सत्का डी Presas प्लस d sin y by dx equal to d cos x by dx ये कैसे लिखे हम लोग तो इस डोट्स आप जानते हैं कि जिसका differentiation करना है उसके साथ d लगा करके उपर और जिसके respect में उसके साथ d लेंगे और उसको बटा के नीचे अब देखिए y का differentiation तो dy उपर x के respect में dx नीचे sin y का differentiation तो d sin y बटा के उपर और x के respect में dx नीचे cos x का differentiation तो d cos x उपर और x के respect में तो dx नीचे हम लोगों dy by dx तो find करना है यहां लिखा हुआ है तो यह तो ऐसे ही रहाए गा dy by dx ध्यान देजी एस्ट्रेंस क्या यहां फर्मुला अपलाई होगा तो आपको पहले वाल लेक्षास बताय गया है कि यह फर्मुला तभी अपलाई होगा जब sin के जो एंगल में है वहीं बटा में आए यानि कि नहीं है तो इसको set करेंगे d sin y बटा कितना dy into dy बटा dx और cos x का फर्मुला differentiation के पहले लेक्षर में अगर आप पहले लेक्षर को नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाएए और differentiation वाले ग्रूप में देखिए वहाँ पर आपको differentiation के सबी लेक्षास मिल जाएंगे cos x का differentiation क्या होता है minus sin x क्या होता है जोएंट्स minus sin x ये बताएए क्या यहां से dy by dx common आ जाएगा बिर्गूल आएगा तो यहां से क्या बचेगा यहां से common आ गया तो 1 और sin y का differentiation क्या होता है cos y equal to कितना आया minus में sin x यहां से आप value find कर लिए किसका dy by dx का कितना आ जाएगा तो dy by dx का देख लिजिए therefore dy by dx equal to क्या हो जाएगा minus sin x बट्टा one plus क्या cos y और यह रहा मनों का answer रहा अब देखते हैं next question एक्जांबोला में थी देखते हैं इसमें लिखेंगे solution लिखा हुए है तो इसको पहले given लिखिए xy equal to 10 of x plus y कैसे बनेंगे इसको इस्ट्ट्ट्स तो सबसे पर लिखेंगे differentiate with respect to x इधर क्या रहेगा d xy by dx इधर क्या रहेगा d 10 of x plus y by dx इसको कैसे बनेंगे इस्ट्ट्ट्ट्स यह भी आपको बताये गया है इव इंटो भी पर तो पहले वाले को बाहर दूसरे वाले का differentiation प्लस दूसरे वाले को बाहर और पहले वाले का differentiation अगर आपको इसमें दीकत हो तो प्लीज पहले आप इसके पिछले वाले लेक्सास को देख लिजिए उसका वीडियो प्लेलिस्ट में लोड़ है और इधर देखिए आप इधर क्या है डी टेन एक्स पलस वाई यहां फर्मुला कैसे सेटों गाजुएंट्स तो मनों जानते हैं कि टेन के जो एंगल में है वही बटा में आना चाहिए यानकि डी घ्र्मुला क्या है एक स्वाहेंक आ एक्स वाई अटो दी एक्स पलस वाई और बोनाकि एख्षे यहां से देखिए यह क्या है x dy by dx को dy by dx आना देते हैं प्लस y और इसका value 1 तो 1 इसे में y में multiply करें तो y ही रहेगा equal to 10 का क्या होता है फर्मूला तो 10 का differentiation होता है sick square तो क्या होजागे यहां से sick square x plus y और यहां से दिखिए इसको क्या करेंगे हम लोग अलगला differentiation करेंगे में तो क्या है अगया और क्या एकलव to by dx कि छुए सट गैसि के सब्सक्ताइब ले जाराएGS को एक तरफ कर लेंगे और dy by dx को कम ले लेंगे आई इसलोब करते हैं एक्स dy by dx प्लस y equal to अब यह multiply कर गए इसमें तो यहां हो जाएगा sec square x plus y यहां प्लस है तो प्लस sec square x plus y इंटु कितना dy by dx अब dy by dx वे टर्म को एक तरफ बाकी सबको एक तरफ तो आप इसको इधर लाते हैं इधर लगेगा तो इधर लगेगे तो क्या हो जाएगा x dy by dx और इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में माइनस sec square x plus y dy by dx और इधर पहले से क्या है students पहले से है sec square x plus y और यह प्लस में है इधर आएगा तो माइनस में इसमें से क्या कमन आएगा dy by dx कमन आजाएगा तो इधर क्या है यान कि क्या बचेगा cost में देखे तो यहां से यहां से बचेगा x माइनस और यहां से क्या आएगा sec square x plus y equal to यहां से क्या आएगा sec square x plus y माइनस में y किसके फिलो फाइंट करना है dy by dx का तो therefore dy by dx कैसे आएगा students तो यह इसके साथ multiply में है इधर एगा तो division में आ जाएगा यानि कि हो जाएगा sec square x plus y minus y बट्टा x minus sec square x plus y तो इस तरीके से आप इस लेक्सस में देखे explicit function और implicit function क्या होता है और इस पर best questions को झाल